नाइन्टीन जब जीवीपन चीफ इनिस्टर थे तो उस जगा पर 500 साल तक मुसल्मान नमाजे पड़े कॉंगरेस के जीवीपन मुख्यमंत्री थे राद के अंधेरे में उसे मूर्तियां रख दी गई मेरी मस्जिद थी है और रहेगी उन्हों मुर्तियां नहीं निकाले और फिर वहां पे कलेक्टर थे जिनका नाम था नायर नायर साथ मस्जिद बन करा के वहां पर पूजा शुरू कर दिये और 1950 में नायर साथ जन संग के पहले मिम्बर आफ पारलिएंट बने पहले मिम्बर आफ पारलिएंट बने फिर 1986 में लॉक्स खोले गए बगर मुसल्मानों को सुने बूटा सिंग स्रेनास कर दिये 6 दिसंबर 1992 को सुप्रीम कोर्ट को ये वादा करके बीजेपी संग परिवार पाबरी मस्जिद को डेमॉलिश कर दिये शहीद कर दिये और बीजेपी के पास ये मुद्दा कब आया कब आया आपको मालूं आपनों मालूं बीजेपी कब उठाई 1989 में पालनपूर में बीजेपी रिजलूशन पास करी विश्वा हिंदु परिशा जब फाम हुई जब तो राम मंदिर नहीं था महात्मा गांधी बोले क्या महात्मा गांधी इस बारे बोले उन्हों तो बहुत बड़े उन्हों तो हेराम बोलके मारने वाला गोली मारा उनको गोट से उनके जबान से ही तो निकला था वो बोले क्या नहीं बोले तो ये पूरा एक सिस्टेमाटिक तरीखे से भारत के मुसल्मानों से ये बाबरी मस्जिद को छीन लिया गया सुप्रीम कोर्ट का यखीनन फैसला है सुप्रीम कोर्ट हमारे मुल्क की आखरी एपेक्स कोर्ट है title suit ता तो title suit में सुप्रिम कोट ने ये कही दिया कि फेइध की बुनियाद पर हम ये जगा मुसलमानों को नहीं दे सकते सुप्रिम कोट ये भी कही दिया कि वहाँ पर मंदिर को तोड़कर मस्जिद नहीं बनाई गई कि सुप्रिम कोट ने कहा उस जज्जमेंट में और मैंने सुप्रीम कोर्ट के जज्जमेंट आने के बाद ये रियक्शन आपको मीडिया को दिया था कि एक सुप्रीम कोर्ट के रिटाइट चीफ जस्सिसन का नाम जस्सिस जेस वर्मा नाम था उन्होंने सुप्रीम कोट के बारे में कहा था कि सुप्रीम कोट इस सुप्रीम बट नाट इन्फैलिबल यह उन्होंने कहा था मैं फिर से कह रहा हूँ और मैंने उस वक्त यह कहा था कि यह जज्जमेंट आने के बाद ऐसे कई मुद्दे खुल जाएंगे जिसको अंग्रेज़ में बोलते है पेंडराव बॉक्स विल बी ओपन और आज आप देख रहे हैं कि हर जगा पर संग परिवार जाकर ये बोलता है कि नहीं यहां पर मजड नहीं थी ये मेरा मानना है ये मेरा बोलना है हम ये बोल रहे हैं अगर जी बी पंज मूर्किया रहता देते तो क्या आज ये दिन देखना पड़ता हमारे को अगर 1986 में ताले नहीं खोले जाते तो क्या आज ये दिन आता क्या अगर 6 दिसंबर को बाबरी मज़ी डेम immensिशन नहीं होता तो क्या ये दिन देखना पड़ता ये सवाल है हमारे, इसका जवाब कोई देहीं नहीं रहा है और फिर उपर से जो अपने आपको सेकुलियर बोलते हैं वो बोल रहे हैं कि दिल्ली का मुख्य मंत्री और जो अलाइंस में हम हर ट्यूजजे कू सुरजकन पार्ट और हनुमान चली सा स्कूल में गौर्मेंट स्कूल में पढ़ाएंगे गौर्मेंट स्कूल का कोई रिलिय नहीं होता है क्या हैं अभी तो सब का जगड़ा चल रहा है क्या जगड़ा ही है जगड़ा क्या है अगर मोडी नहीं रहते तो हम भी चले जाते हम उन सब से पूछ रहे कि बताओ ये जो मैं बातें कर रहा हूँ तीन इंपॉर्टन इंसिडेंट्स बोर रहा हूँ जी बी पंच जब चीफ मिनिस्टर थे 1986 6 दिसंबर 1992 इस पर क्या बोलना है आप लों का बोलो कोई नहीं बोलता है इसलिए नहीं बोलता क्योंके सब को मैज़ारिटी कम्यूनिटी के ओर्ट्स को हासिल करने का जगड़ा है और नरिंदर मोडी ये काम करके मैज़ारिटी ओर्ट्स को कॉंसलिडेट करना चाहते हैं और इससे पैगाम दे रहे हैं भारत के मुसल्मानों के कि आपका भारत की पॉलिटिक्स में आपका क्या मुखाम है आपकी प्लेस क्या है ये बता जा रहा है